नमस्कार दोस्तों मैं विकास चाटेंट्रेट से आपका स्वागत करता हूं दोस्तों तो लाश्ट वीक एकदम धमाकेदार रहा के हिसाफ से काम हुआ है जो हम लोगों ने लाश्ट वीक में डिसीजन लिया था एकदम से डिसीजन एकदम से डिसीजन के हिसाफ से ट्रेट प्लान बना है दोस्तों हम लोगों ने लाश्ट वीक में ये बियरीस डिवर्जेंस को फ्लॉट किया था और हम लोगों ने का केंडल देखके हम लोगों को ट्रेड लेना है मंदे को देखके एक डोजी मिल गया प्यारा सा डोजी मिल गया मैं एकदम से रेडी हो गया था कि जोजी मिल गया डोजी का हाई टूटे का हम लोगों को लेना है यहाँ पे डोजी का हाई टूटा लिया and then it was all together a rally in nifty बहुत गया almost nifty में हम लोगों को साड़े 500 पाइंट का मूफ मिल गया और यह अगर हम लोग बात करें बैंक निफ्टी की बैंक निफ्टी में भी हम लोगोंने बाई और डिप्स की रणनीती रखी थी यह थोड़ा फ्यूचर में पंचिंग पंचिंग लोग है ठीक हम लोगोंने 43,250,300 का सपोर्ट जोन पकड़ा था तो 43,300 के करीब यह जाके आया है पर यह पंचिंग लोग है इस पॉर्ट में लोग दिखेंगे तो 43,600 का लोग है तो मंदे को जबी लो बना के भूमा वी वर रेडी टू बाई अगर हम लोग इसका स्पॉर्ट का चार्ट दिखेंगे बैंक मिट्टी का लेट में जेस्ट वोग इस पॉर्ट चार्ट दिखेंगे दिखेंगे करके गया इस वीक भी एकतम से 26 तरीकों जब पुला लोवर लेबल को टच करके 43,541 का लोग बना के जब रिवर्स के यहां पर कोई इंडिकेशन नहीं नहीं गिला था पर जैसे यह कंजेशन जो के बाहर निकला बॉलिंगर बैंड के मिडल बैंड के उपर चला 43,900 के उप आपके पास चार्ट का स्टडी लेकर आता हो ताकि आपके लिए अनलिस इस इकल तू पैरलिस नहीं होगी बहुत सारा का इंडिकेटर लगा दिया यह भी देख लो वह भी देख लो नहीं सीखना है और सिंपल तरीके से पतले मेरे स्टुडेंट लोग सिंपल तरीके से फिर्टर आइडिय लेकर आपके अब दोस्तों लोग बात कर लेते हैं निक्स टीक के लिए अपकमिंग विक में हमारा क्याइट रिप्लान होना चाहिए निफ्टी बैंक निफ्टी के लिए तो दोस्तों बैंक निफ्टी में जो सब से पहले मैं देख रहा हूं लॉंगर चार्ट में चार्ट हाइली बुली से बट आवर्ली चार्ट में बैंक निफ्टी जो है वालिंगर बैंट के टॉप बैंट पे चला गया में सीडी उपर से बैंट होने वाला है तो अगर बैंक निफ्टी के लिए रेश्टेंस का काम करेंगा जहां पर हाइस वस्टी लिए बहुत उपर में तो चांज बना है ठीक है इतने लंबे consolidation के बाद में एक ये bullish crossover बना है अब जब तक अब जब तक दोस्तों ये level नहीं तूड़ियाता है तो बहुत दूर हो जाएगा यही ठीक है अब जब तक 44,400 44,400 के नीचे bank nifty trade नहीं करता है तब तक panic का बटन तो on होगा क्यों क्योंकि weekly में one, two, three, four, five week के consolidation trend को इसने भी pressure किया है मतलब इसने इसको break किया है but maced मेरे को अभी भी longer time frame के maced अभी भी साथ नहीं दे रहा है और bank nifty मेरे बढ़ियाँ pattern बना है जिसको मैं बोलता हूँ M से ठीक है तो दोस्तों ये false भी हो सकता है ये जो rally इस week में आया है ना इस rally can be a false and misleading rally ठीक है तो next week next 7 दिन बहुत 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 केरफुल रहना है अगर मैं एक यहां से downtrend चालू हो गया और ये supports जों टूड गय 44,000 के नीचे अगर हम लोग आ गरना तो ये M से confirm हो याएगा and then पहला target मेरा M से का बनेगा इसका निकलेंग के पास में और उसके बाद lower support तो यहां तक खर इतना नहीं आता है बट अटलिस्ट यहां तक का करिक्सन आ सकता है तो हम लोगों को बहुत ज़्यादा केरफूल रहना है यह तो भी मच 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 केरफूल क्योंकि मंथली चार्ट में आपको डेली के वीकली चार्ट में एम का फर्मिशन का पैटन दिखा रहा लिया है मंतली चार्ट में देखिए बजार हाई बना रहा है बट एमेसीडी अभी भी एग्री नहीं कर रहा है मिन्स जुलाई मन्थ बहुत खराब होने वाला है अगर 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 में एमेसीडी में बीरीस क्रॉस ओवर बन गया तो इस टैप का कुछ बड़ा फॉल पिखने मिलेगा इस टैप के कुछ बड़े फॉल पिखने मिलेंगे हो सकता है यह फॉल बहुत गंदा हो आठ से दस हजार पॉइंट का करेक्शन बैंक निटी में आ सकता है तो बी प्रिप्यर लांग से वेग्जित हो जाना है दीरे-दीरे वीवल गेत Xcita from the longs wait करिए बहुतार निफ्टी का टारगेट मिलेगा बचार्ड जब तक अगर आपको चार्ट के साथ चलिये धीरे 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 फ्रसट उसे लिए एकटम से धीरे धीरे ऑज्यार से अपने लोंक्स को काटिए प्रॉफिट बुक करिए सिर्टान के छोट मॉका मि तुक है निफ्टी ठीक है निफ्टी में कहीं कोई प्रॉब्लम्स नहीं आ रही है तुक है निफ्टी एक्तम से बहुत अच्छे जून पे भी है बट तिल नाव बजार ने इस हाई को प्रॉस किया बट अभी भी अब निफ्टी के लिए जब तक यह निफ्टी के लिए वाइटल सपोर्ट जोन मेरे को डेली चार्ट से मितलना पड़ेगा अब निफ्टी उन्नीस हजार के उपर जब तक है अब निफ्टी में तो पैनिक नहीं करना है क्योंकि मेरे को यह पर कोई आयम या वो सो पैटन्स नजर नहीं आ रहे हैं तो आपलेस्ट्य यह बर्टी सुट ब्रेक दिजाए अकर यहाई ब्रेक नहीं कर तो यहां से भूं जाता है अब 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 यहांसे एक और बड़ा डाइवर्जिस बन ज तो इस इस वाट आई रीट तो मैं हमेंसा ट्रेंट चेंज को बहुत जल्दी क्याप्चर करने की पूसिज सब्सक्राइब करना है तो निफ्टी में अगर निफ्टी में नीचे जाता है तो डिफिनेटली मैं सेल करने के सुचूंगा उनिफ्टी जो सुपेश्ट अप्लस में टार्गेट रखूंगा करीब अठाराजार शास्टो और अठाराजार शास्टो पा टिक है वहीं कोर्सपोंडिंगली बैंक निफ्टी अफिक्तव बैंक अफिक्ति जायेर अफिक्तव है क्यों तर्ट बैंक नेफ्टी ही जाइस के अपर मिंटेंद हो रहा है डिक्याा था जा त्रट बैंक लेगं अथिए उस ही इसडल के अपर मिंटेंड अटैंड 44,000 44,100 का सपोर्ट जों दबता का भी बैंक निटी में ब्रीच नहीं होता है तब तक मैं पैनिक नहीं ले रहा हूं बट मैं 44,100-200 के नीचे जाएगा देना युल बी ऑन दा स्वर्टिं साइट तो मैं लॉंग के कोई प्लान नहीं रहा हूं 42,600 के लिए तो बैंक निफ्टी में मैं थोड़ा सब ये रिस के तरफ हो रहा हूं तो यह प्लान रहेगा निफ्टी बैंक निफ्टी के लिए तो इस प्लान को आप लोग डिकोर्ड करिए अपने चार्ट पर सेटप पे अलट लगा के रखिए लेबल्स का और फॉलो करिए विटास बगडिया को एंड थैंक यू वरी नाइच जोस्तो टेक क्यार बाइबाए